हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? जितने भी लोग नेगेटिव सोचते हैं, परेशान होते हैं, दुखी रहते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं, उनकी इच्छाएं मैनिफेस्ट नहीं हो रही हैं और इच्छा मैनिफेस्ट नहीं होने की वजह से वो लोग परेशान रहते हैं, तो उनके लिए खासकर ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। आपको पूरा लास्ट तक देखना चाहिए क्योंकि मैं आपको टोटल सात शब्द ऐसे बताने वाला हूँ, सात सेंटेंसेस बताऊंगा जो आप दिन भर में दोहराते होंगे। बहुत सारे लोग, 90% से ज़्यादा लोग इन सारे शब्दों को दोहराते हैं और इसीलिए उनकी इच्छाएं मैनिफेस्ट नहीं होती हैं। चाहे आप कितनी भी टेक्निक्स को प्रैक्टिस करें, आपकी इच्छा मैनिफेस्ट नहीं हो पाती है और उसका बहुत ही बड़ा कारण है इन शब्दों का इस्तेमाल करना। तो कौन से ऐसे सात शब्द हैं जिन्हें आपको अपने मुंह से बिल्कुल नहीं निकालने चाहिए, क्योंकि मैं आपको गारंटी के साथ बोल सकता हूं कि अगर आप इन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं अपनी ज़िंदगी में तो आपकी manifestation कभी पूरी नहीं होगी। इस वक्त आप किसी भी टेक्निक को प्रैक्टिस कर रहे होंगे, उसके साथ साथ आप ये टेक्निक भी प्रैक्टिस कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। आपको ज़रूर प्रैक्टिस करनी चाहिए और इससे बहुत सारे लोगों को फ़ायदा मिला है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे दिमाग में, हमारे भीतर में दो लोग रहते हैं, एक शैतान और एक अच्छा इंसान, ठीक है, एक गुड और एक एविल। आपने वो स्टोरी तो सुनी होगी दो भेड़िया की, जिसमें एक भेड़िया जो केवल negativity, हेट्रेड, रिवेंज, जो भी नेगेटिव चीज़ें होती हैं उन सभी को खाता है, और एक और जो भेड़िया होता है वो केवल positivity खाता है। तो जो भी हम बोलते हैं वही वो खाता है। तो हमें ध्यान में रखना है कि हमें केवल पॉजिटिव शब्दों का इस्तेमाल करना है ताकि वो जो शैतान वाला वुल्फ है, वो जो भेड़िया है, वो भूखा मर जाए, उसको कभी भी खाना ना मिले और वो हमेशा के लिए हमारी ज़िंदगी से चले जाए। और जो अच्छा वाला भेड़िया है, जो हमारा अच्छा इंसान है, हमारे भीतर है, वो हमेशा जिंदा रहे और हमेशा हमें positivity की तरफ, आगे बढ़ने की तरफ, सक्सेस की तरफ हमें हेल्प करे। तो चलिए जल्दी से उन सात वाक्यों के बारे में जानते हैं। सबसे पहला वाक्य है जो आप कभी न कभी तो बोले ही होंगे, मेरा आज का दिन ही खराब है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप घर से निकले और अचानक से आप ट्रैफिक जाम में फंस गए, तब शायद आप इन शब्दों का इस्तेमाल कर सकते हैं कि आज का मेरा दिन ही खराब है। तब जो ये शैतान वुल्फ है ये आपको ऐसे ऐसे अवसर देगा जिसके कारण आप और ज़्यादा परेशान होंगे। आपका दिन अच्छा हो सकता था लेकिन और ख़राब होता जाएगा। तो इन शब्दों का प्रयोग करके आप इसको और फीड कर रहे हैं, इसको और खाना दे रहे हैं, जैसे कि ये और ज़्यादा पावरफुल बन रहा है और आपको गलत रास्ते पर लेकर जा रहा है। तो इसके बजाय आपको क्या बोलना चाहिए, आज का मेरा दिन ईश्वर का दिया बहुत बड़ा तोहफा है। आज का पूरा दिन मैं खुश रहूंगा और खुशियां बांटूंगा। धन्यवाद ब्रह्मांड। इस तरीके की prayer आप बोल सकते हैं जिससे कि आपका पूरा दिन बहुत ही पॉजिटिव तरीके से बीतेगा। इसके बाद जो सेकंड वाक्य है वो ये है कि मेरे सारे काम असफल ही होते हैं। और जब आप ऐसे बोलते हैं तब आपका जो शैतान वुल्फ है वो आपका काम बनते बनते भी बिगड़वा देगा, क्योंकि वो आपको केवल negativity पर फोकस करवाएगा कि देखो कितनी सारी चीज़ें असफल तरीके से हुई हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एग्ज़ाम में फेल हो गए तब आपके दिमाग में यह बात आ सकती है कि मेरे सारे काम असफल ही होते हैं, लेकिन जब आप असफलता पर फोकस करेंगे तब आप सफल कैसे होंगे। इसीलिए आपको ये बोलना चाहिए कि मैं दिल से, मैं पूरे दिल से ब्रह्मांड का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि मेरे सारे काम सफल होते हैं और ब्रह्मांड मेरी हमेशा मदद करते हैं। धन्यवाद ब्रह्मांड। और इसके बाद तीसरा वाक्य है कि मैं हमेशा बीमार पड़ता हूँ। तो अगर आप ये बोलेंगे तब आपका जो शैतान वुल्फ है वो आपको ऐसे ऐसे अवसर देगा, यानी कि आपकी बीमारी जो ठीक रहेगी वो आपकी इमोशनल और फिजिकल हेल्थ को डाउन करता जाएगा और आपका माइंडसेट वीक होता जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर कभी आप बीमार हुए तब अगर आप ये शब्द बोलते हैं कि मैं हमेशा ही बीमार पड़ता हूँ, तब आपका कॉन्फिडेंस बहुत ही लूज हो जाएगा और इस शैतान वुल्फ को पावर मिलेगी कि वो आपको और ज़्यादा हेल्प करेगा इस कॉन्फिडेंस को लूज करने में। इसीलिए आपको ये प्रार्थना बोलनी चाहिए, मुझे स्वस्थ रखने के लिए मैं ब्रह्मांड का तहे दिल से शुक्रिया करना चाहता हूँ और मैं हमेशा अपने हेल्थ को लेकर पॉजिटिव सोचता हूँ। धन्यवाद ब्रह्मांड। इसके बाद जो चौथा सेंटेंस है वो मेरे को लगता है कि 99% लोगों की प्रॉब्लम है। जो लोग ये बोलते हैं कि मेरा नसीब ही खराब है। मैं ये बिल्कुल नहीं मानता नसीब वसीब के बारे में, लक वक के बारे में मैं बिल्कुल नहीं मानता, क्योंकि अगर आप ये बोलते हैं कि मेरा नसीब खराब है तब ये जो शैतान वुल्फ है ये आपको ऐसे एविडेंसेस, ऐसे सबूत देना शुरू कर देगा जहाँ जहाँ पर आप असफल हुए थे और आपको प्रूफ कर देगा कि देखो यहाँ यहाँ पर आपका नसीब खराब था। तो अगर आप ये सोचोगे तब आप इसको और ज़्यादा पावर दोगे और ये और शक्तिशाली होगा और आपको और ज़्यादा सबूत देगा, जैसे कि आप ट्राई करना बंद कर देंगे, आप कोशिश करना बंद कर देंगे और आपकी इच्छा मैनिफेस्ट कैसे होगी। इसीलिए आपको ये प्रार्थना बोलनी चाहिए, भगवान ने मेरे लिए अच्छी योजना बनाई है, मेरा भविष्य बहुत ही उज्जवल है और नसीब हमेशा मेरा साथ देता है। धन्यवाद ब्रह्मांड। इस प्रार्थना को बोलने के बाद भी आपको एक बात याद रखनी चाहिए कि आपको नसीब पे भरोसा न करके भगवान की योजना पर भरोसा होना चाहिए। और दोस्तों, इसके बाद मनी के लिए पांचवा सेंटेंस है कि मैं हमेशा गरीब ही रहूँगा। जब आप ये बोलते हैं कि मैं हमेशा गरीब ही रहूँगा, तब गरीबी आपकी ज़िंदगी में अट्रैक्ट होती है। और ये जो शैतान वुल्फ है ये आपको ऐसे अपॉर्चुनिटी से दूर करेगा जहाँ से आप पैसे कमा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर अभी आप फाइनेंशियली स्ट्रगल कर रहे हैं, आपकी इनकम जीरो है या फिर आप स्टक हो गए हैं, कोई पैसा आपसे ले लिया है और आपको पैसा नहीं आ रहा आपके पास में, तो अभी आप फाइनेंशियल तरीके से स्ट्रगल कर रहे हैं। तो जब आप ये बोलेंगे कि मैं हमेशा गरीब ही रहूँगा, मेरे पास पैसे आसानी से नहीं आते हैं, तब आपके पास पैसे आसानी से नहीं आएंगे और हो सकता है कि आप हमेशा गरीब ही रहेंगे। इसीलिए आपको इसके बजाय ये प्रार्थना को बोलना चाहिए, भगवान मेरी सभी ज़रूरतों को पूरा करते हैं, मुझे अपने भगवान पर पूरा विश्वास है, मेरे जीवन में नए नए अवसरों को लाने के लिए भगवान आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों, इसके बाद सिक्स्थ सेंटेंस है आपके सपनों के लिए, आपके बड़े बड़े गोल्स के लिए। और आप हमेशा ये बोलते होंगे कि मेरे सपने कभी पूरे नहीं होंगे या फिर नहीं होते हैं। तो अगर आप ये बोलते हैं तो आपके सपने कभी भी पूरे नहीं होंगे, क्योंकि आपका जो शैतान वुल्फ है वो आपको ऐसे सबूत देगा जो आपको दिखाएगा कि आपने कब कब बड़े सपने सोचे थे और देखो कि वो पूरे नहीं हुए। लेकिन आपको उस पर ध्यान नहीं देना है, आपको ध्यान देना है कि आपने क्या अचीव किया है। इससे क्या होगा कि आपका कॉन्फिडेंस हाई होगा, आपका इंस्पिरेशन, आपका मोटिवेशन हाई होगा और आप बड़े सपने देखना चाहेंगे। लेकिन आपका जो शैतान वुल्फ है वो आपको इन सपनों को तोड़ने पर फोकस करेगा, इन सपनों को छोड़ने पर फोकस करवाएगा। और इसीलिए आपको ये प्रार्थना बोलनी चाहिए, भगवान मेरी सभी इच्छाएं पूरी करते हैं, मैं अपने सपनों को भगवान के हाथों में सौंपकर उन पर पूरा विश्वास करता हूँ। धन्यवाद ब्रह्मांड। आपको भगवान पे पूरा विश्वास होना चाहिए और आपको अपनी इच्छा को let go कर देना चाहिए, यानी कि आपको अपने सपनों को भगवान के हाथ में सौंप देना चाहिए। और फिर जब भगवान आपकी इच्छा पूरी करेंगे तब आप इतना सोचे होंगे और आपको मिलेगा इतना सारा। और अब हम बढ़ते हैं लास्ट पॉइंट की तरफ, जो है सेवेंथ पॉइंट। दोस्तों, सेवेंथ पॉइंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन सभी लोगों के लिए जो लोग कंपटीशन में भाग लेते हैं, एग्ज़ाम पास करने की कोशिश कर रहे हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में भाग लेते हैं या फिर कोई भी इंटरव्यू देते हैं, कहीं पर भी उनको कुछ अपॉर्चुनिटी वाली बात आती है, उनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप लोग इस तरीके के शब्द बोलते होंगे, इस तरीके का वाक्य बोलते होंगे कि मैं किसी काबिल नहीं हूँ। ये वाक्य बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव है क्योंकि इससे आपकी पास होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है। और जो आपका शैतान वुल्फ है वो आपको ये बोलेगा कि आपके अंदर इस एग्ज़ाम को पास करने की कैपेबिलिटी नहीं है, आप इस कंपटीशन में भाग नहीं ले पाएंगे, आप इसमें कभी सफल नहीं हो पाएंगे। और जब आप खुद से बोलेंगे कि मैं किसी काबिल नहीं हूँ, तब आप ये मान लेंगे कि आप इसके काबिल नहीं हैं। और अगर आप ये मान लेंगे कि आप इसमें पास नहीं हो सकते तो फिर आप पास नहीं हो पाएंगे। लेकिन अगर आप मान लेंगे कि आप इसमें पास हो सकते हैं, आप इसमें सक्सीड हो सकते हैं, सक्सेस पा सकते हैं। तो किसी भी तरीके से आपका जो अच्छा वुल्फ है वो आपको हेल्प करेगा इसमें पास होने के लिए। तो इसके लिए आपको ये प्रार्थना बोलनी चाहिए, हम सभी परमेश्वर की छवि में बने हैं और उनमें असीम संभावनाएं हैं। मुझे इतना काबिल बनाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद ब्रह्मांड। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को सेव कर लें और उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें जिनको इस वीडियो की सख्त ज़रूरत है, जो बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव सोचते हैं और उनको positivity का कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, तो वो लोग इस प्रार्थना की मदद से ज़रूर आगे बढ़ सकते हैं। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि मेरी Affirmation Ebook मैं बिल्कुल फ्री में दे रहा हूँ। नीचे में लिंक है, वहाँ पर क्लिक करो, अपना नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालोगे तो आपको वो ई बुक फ्री में डाउनलोड हो जाएगी आपके ईमेल पर, और आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर आपके लिए एक बहुत ही बड़ा सरप्राइज छुपा है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पर क्लिक करें ताकि आपको इसी तरह की वीडियोस आगे भी मिलती रहे। Thank you so much everyone for watching this video. God bless you.